नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
देश में चार धामों में से एक बारहवीं सदी में बने ओडिशा के पुरी जगन्नाथ मंदिर हेरिटेज कॉरिडोर का काम पूरा हो चुका है। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक इस कॉरिडोर का बुधवार को उद्घाटन करेंगे। ओडिशा सरकार ने उद्घाटन कार्यक्रम में भारत और नेपाल के 1000 मंदिरों को न्योता भेजा है। साथ ही देश के चारों शंकराचार्यों, चारों पवित्र धाम और चार अन्य छोटे धामों को भी आमंत्रित किया है। मंदिर प्रशासन ने नेपाल के राजा को भी निमंत्रण भेजा है। प्रोजेक्ट के तहत मंदिर से लगे बाहरी दीवार के चारों तरफ 75 मीटर चौड़ा गलियारा बनाया गया है। मंदिर के चारों ओर दो किलोमीटर में श्री मंदिर परिक्रमा पथ का निर्माण किया गया है। यहाँ से श्रद्धालु मंदिर का सीधे दर्शन कर सकेंगे। दिसंबर 2019 में शुरू हुए प्रोजेक्ट के तहत बने रिसेप्शन सेंटर में 6000 भक्त एक साथ खड़े हो सकेंगे। यहाँ 4000 परिवारों के लिए सामान रखने के लिए locker room, shelter pavilion, multi level car parking, police और फायर ब्रिगेड और इमरजेंसी के लिए शटल बस की सुविधा दी गई है। उद्घाटन के लिए दो दिन पहले यहाँ महायज्ञ शुरू हुआ। आज पूर्ण आहुति के साथ इसे विधिवत रूप से श्रद्धालु के लिए खोल दिया जाएगा। नौ करोड़ रुपए में बनाए गए इस प्रोजेक्ट का मकसद बारहवीं सदी के जगन्नाथ मंदिर को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल करना है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।